नमस्कार, सभी को सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएँ। मैं सुरेश चौधरी। आज का जो वीडियो मैं ये बना रहा हूँ, ये विशेष रूप से जो मौलिक कर्तव्यों का पाठ राजस्थान सरकार के कार्यक्रम के तहत किया जा रहा है, उसी संदर्भ में मैंने ये तैयार किया है। तो मौलिक कर्तव्यों के जो पाठ है उन उसको करने से ठीक पहले मैं आपको मौलिक कर्तव्य या जिन्हें हम मूल कर्तव्य कहते हैं या इंग्लिश में जिन्हें fundamental duties के नाम से जाना जाता है, उनके बारे में कुछ सामान्य जानकारी आपको देना चाह रहा हूँ। भारतीय संविधान जो कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया गया, अंगीकार किया गया, अधिनियमित किया गया, आत्मार्पित किया गया, उस संविधान में कुल तीन सौ पचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियाँ और 22 भाग रखे गए थे। उन 22 भागों में भारत के प्रशासनिक व्यवस्था से संबंधित जो विभिन्न प्रावधान हैं वो उस संविधान में रखे गए। इन्हीं प्रावधानों के तहत जो संविधान का भाग चार है उसमें एक जो है नया क्लोज जोड़ा गया, एक नया जो है धारा जोड़ी गई जिसे भाग चार के, के नाम से जाना जाता है। और अनुच्छेद जो इक्यावन था उसमें इक्यावन क के नाम से एक अनुच्छेद जोड़ा गया बयालीसवें संविधान संशोधन विधेयक द्वारा, और मूल कर्तव्यों की जो अवधारणा है वो भारतीय संविधान में शामिल की गई। साथियों, मैं आपको बता दूं कि जो मूल संविधान जो हमारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एतद द्वारा स्वीकार हुआ, उसमें मूल कर्तव्यों का कोई प्रावधान नहीं किया गया था। बाद में इंदिरा गांधी सरकार द्वारा जो है 1976 में जो बयालीसवां संविधान संशोधन विधेयक पारित हुआ, उससे ठीक पहले सरदार स्वर्ण सिंह के अध्यक्षता में कमेटी तय गई की गई थी कि भारत में जो है मूल कर्तव्यों का समावेश किया जाए। सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी ने जो है वो आठ मूल कर्तव्यों की जो है अनुशंसा की थी। बाद में भारत सरकार ने दस मूल कर्तव्य जो हैं वो शामिल किए गए, संविधान में जोड़े बयालीसवें संविधान संशोधन विधेयक के द्वारा। साथियों, ये भी बता दूं कि जो मूल कर्तव्य की या मौलिक कर्तव्यों की जो अवधारणा है वो पूर्व सोवियत संघ से प्रेरित होकर के भारत में इस लाई गई है। इस अवधारणा के तहत जो मूल बात है वो ये है कि आप एक बात तो जान ही गए हैं कि बयालीसवें संविधान संशोधन विधेयक जो कि 1976 में पास हुआ, उसके द्वारा 10 मूल कर्तव्य भारतीय संविधान के भाग चार के अनुच्छेद इक्यावन के में जोड़े गए थे।
इन मूल कर्तव्यों की जो अवधारणा है, उस मूल कर्तव्यों की अवधारणा के पीछे जो भाव है वो ये है कि भारत के जो नागरिक हैं उनमें अधिकारों की भावना होने के साथ साथ उनके अधिकारों का संरक्षण तो कानून के द्वारा भारत में किया ही गया है, लेकिन उसके साथ ही जो कर्तव्य है, भारतीय नागरिकों के जो राष्ट्र के प्रति जो कर्तव्य है, उन कर्तव्यों का निर्वहन भी उनके द्वारा किया जाना चाहिए। तो इसी अवधारणा को रखते हुए इन मूल कर्तव्यों को या मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में जोड़ा गया। बाद में जो छियासीवां संविधान संशोधन विधेयक जो कि 2002 के नाम से जाना जाता है, जब वो पास हुआ तो इस मूल कर्तव्यों में एक और कर्तव्य जोड़ा गया जो ग्यारहवां मूल कर्तव्य के नाम से भी जाना जाता है, और ये इक्यावन क की ट जो है एक धारा जोड़ी गई, अनुच्छेद जोड़ा गया, जिसके तहत ये शामिल किया गया है। तो वर्तमान में जो भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों की संख्या है वो ग्यारह हो गई है। अब हम इन मूल कर्तव्यों को एक बार पढ़ लेते हैं कि ये कर्तव्य क्या-क्या हैं। तो पहला मूल कर्तव्य है संविधान का पालन करें और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें। दूसरा, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए रखें एवं उनका पालन करें। तीसरा मूल कर्तव्य है भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें। चौथा जो मूल कर्तव्य है वो है देश की रक्षा करें और रक्षा करने में सहयोग करें। पांचवा, भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करें। छठा जो है वो है हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझें और उसका परीक्षण करें। सातवां है प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और उसका संवर्धन करें। आठवां है वैज्ञानिक दृष्टिकोण और ज्ञानार्जन की भावना का विकास करें। नवा जो है वो है मूल सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें। दसवां मूल कर्तव्य है व्यक्तिगत एवं सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें। और ग्यारहवां जो मूल कर्तव्य है जो कि छियासीवें संविधान संशोधन विधेयक द्वारा जोड़ा गया वो है माता-पिता या संरक्षक द्वारा छः से चौदह वर्ष के बच्चों हेतु प्राथमिक शिक्षा प्रदान करना। अर्थात जो है छः से चौदह वर्ष के आयु वर्ग के बालकों को अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा का जो कानून बनाया गया, और इसको आपको जानकारी बता दूं कि मौलिक अधिकारों के तहत भी जो अनुच्छेद इक्कीस क के तहत इसको जोड़ा गया है और मौलिक कर्तव्यों में भी इसको ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य के रूप में जोड़ा गया है, जिसके तहत ये कहा गया है कि माता-पिता या संरक्षक जो है वो छः से चौदह वर्ष के जो भी बच्चे हैं उनके घर में उनकी शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा प्रदान करने की व्यवस्था उनको करनी है। तो साथियों, ये हैं भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक कर्तव्य, मूल कर्तव्य या fundamental duties. जय हिंद, जय भारत।